आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही प्लान जिसका साइज होगा पच्छीज बाइपच्छीज और इसको हमने डिजाइन किया है चार बेट्रूम के हिसाब से तो यहां पर आके पढ़ने से पहले मैं आपको बता दू कि याफ हासी पिलिक लिख करके कुछ वीडियोस देख सकते हैं या फिण डैने का लिएआउट कुछ इस तरीके से है जैसा कि मैंने आपको भी बताया था कि 25-25 हमारा प्लॉट है यहां पे जो स्क्राफिट एरिया बनता है वो 625 स्क्राफिट बनता है और इस वीडियो में जो डिटेल होगी वो होगा 3D plan sizes के साथ होगा 2D plan होगा वो भी sizes के साथ ही होगा प्लस यहां पे costing भी हम बताएंगे ground और first floor की कि कितने construction cost आएगे तो यहां पे जो हमने already mention किया हुए ground और first floor इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं और यह जो है काफी अच्छा इसमें ventilation option आपको मिल सकता है और इस design को आप किसी भी direction में किसी भी दिशा में बना सकते हैं तो चलिए फट फट से हम इस plan की detailing शुरू करते हैं और इसका overview लेते हैं एक बाद तो हम सबसे पहले बात करेंगे यहां पे entrance door की तो यहां पे हमें entrance door की जो चड़ाई मिलती है तीन foot 9 inch मिलती है और जिसमें होगा single पले का door उसके बाद आगे हम जाएंगे तो यहां पे हमार में drawing room में जो है किस तरीके से sitting बिठाई हुई है उसी में आपका CD भी आ रहा है उससे पहले हम बात करेंगे यहां पे kitchen की तो kitchen का एक पर आप layout देख लिए kitchen में L shape का counter है हम चाहते तो counter को पूरा कर सकते थे लेकिन हमें fridge भी रखना है तो fridge के लिए हमने यह कोना यूज किया ह और fridge के उपर पानी ना जाए उसके लिए हमने बीच में यह partition डाला हुआ है यहां पे आपका sink है और यह आपका cooktop है चाहे तो आप position change कर सकते हैं लेकिन कोई फाइदा नहीं होगा क्योंकि heat से दूर रखना चाहिए fridge को जिससे की cooling अच्छी हो तो इस बात का आप जरूर ध् रहेगी यानि साथ को साथ फूट दस इंच बाए साथ फूट का यह पूरा kitchen रहेगा काफी अच्छा size मिल रहा है आपको यहां पर उसके बाद हम बात करते हैं यहां पर hall की तो hall में जैसा कि आपने देख लिया कि sitting हमने जो है यहां पर L-shape में दी हुई है और यह जो आप पर block किया हुआ है आप चाहें तो यहां पर नॉर्मल चोटे-चोटे cabinet या फिर डाल सकते हैं जिसे कुछ आप यहां पर स्टोर कर सके कि सीड़ी की चोड़ाई यहां पर रहेगी तीन फूट की सीड़ी जो है कुछ इस तरीके से जा रही है और यहां पर आकर लैंड करती है अपने फर्स्ट फ्लोर पे हैं अगर सीड़ी में जो है कितने स्टेप देना है राइजर की हाइट कितनी होने चाहिए उसके लिए हमने एक सेपरेट वीडियो बनाय हुआ है हाइट की हिसाब से कि 10 फूट या फिर 11 फूट या फिर 12 फूट हाइट में कितने हमें स्टेप रखने चाहिए और कितने राइजर मिलने चाहिए तो उसका लिंक मैं आपको आई बेटन में दे दूँगा वहां से जाके आपको वीडियो को देख सकते हैं पूरा वहां पर ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा अब हम बात करते हैं इस ड्राइंग रूम के साइज की तो य यहां से लेकर यहां तक 13 फूट एक इंच का है उसके बाद हम देखेंगे यहां पर कॉमन बात रूम का भी साइज काफी अच्छा है तो यहां पर इसका साइज मिल रहा है 7 फूर 10 इंचिस की चोड़ाई है और 5 फूट 9 इंचिस की लंबाई है जो की काफी अच्छा और हर जगे आप यहां पर ड्राइंग रूम में देख सकते हो कि हमने वाल पेपर फ्लोरिंग जो है आपको वाइट मार्बल रखी हुई है वाल पे वाल पेपर से तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं जो भी हम बजट बताएंगे उस बजट में यह सारी फिनिसिंग चीज लिया हुआ है और यहां पर आपको इस बेडरूम में तीनों चीजें मिलेंगे स्टेंडर साइज की जैसे कि आपका बैड हो गया अलमारी हो गई और एलसीडी हो गया हम बात करें इस रूम के साइज की तो यहां पर इस बेडरूम की चुड़ाई मिल रहे आपको बारा एक साइड का जो साइटेबल हमने हटा दिया है और आपको अलमारी भी मिलेगी और आपको लसीडी भी मिलेगा प्लस आपको बैक साइड में एक विंडो मिल रही है तो यहां पर जो आपको साइज मैं बता दूँ पहले तो यहां पर जो इस रूम का साइज है 11 आउटर वाल के थिकने से हमने 9 इंच रखी हुई है और जो अंदर की सारी दिवारे हैं वह आपकी 4 इंच की रहेंगी यह हमारा ग्राउन से के लिए आपके इतना बजले तो आप इस प्रजेक्ट के काम करते हैं तो चली फटथταफट करते हैं यहां यहां पर आपको व्यरिफाई कर दो कितने का हमने जो आपको 3D मेरे बताई वह सही है या तो यहां यहां पर 25 पर 25 का आपको size मिल रहा है plot का उसके बाद हम बात करते हैं यहां पर entrance की तो यहां पर entrance तीन फूट 9 इंच की जैसा कि हमने बताया यहां पर है आपका kitchen का size आप देखते जाएं यहां पर sizes आपको clear होता जाएगा इसके पात आप पात है यहां पर hall का area तो 15 फूट 3 इंच जैसा कि मैंने आपको बताया था और 13 फूट 1 इंच की पूरी लंबाई है सेड़ी की जो चोड़ाई है वो आपकी 3 फूट है और जैसे कि मैंने आपको बताया क और डीटेल के लिए आप एक सेप्रेट वीडियो देख सकते हैं उसका लेंक जो है मैं आई बिटन में दे दूंगा या फिर डेस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं चेक कर सकते हैं उसमें आपको सारी चीज़ें हाइट के हिसाब से मिल जाएंगे तो यहां पर साथ फू सबसे पहले चीज़ें वह कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कि इस फ्लोर की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितनी होगी तो यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि 5-6 जो है फिर्ष फ्लोर की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट होगी आके बढ़ते हैं यहां पर जो है हमने सबसे पहले को वेरिफाई करते हैं यहां पर तीन फूट वाइड जो है आपको सामने आप चाहें तो इसको चार फूट भी कर सकते हैं उसक स्टोरों जो कीचन पर साइज था वही आपको यहां पर मिल रहा है तो फुट दस इंच वहाई साथ फूट का यह आपको इस्टोरों मिल जाता है वाथ रूम का जो साइज है कौमन बातरूम का इसकी जो लंभाई है हम देखेंगे तो 5-9 इंच इसकी लंभाई है और चोड बेड्रूम के हिसाब से 25 25 का घर काफी अच्छा होता है अगर हम बात करें कि इस प्लॉट को कितने बाई कितने में डिजाइन किया जा सकता है तो यहां पर नॉर्मली जो है आपके पास जो है या तो चारो साइड ओपन एरिया हो या फिर आपके पास तीस बाई तीस का कम से क प्लॉट होना चाहिए तभी आप इस प्लाइन को अच्छे से डिजाइन कर पाएंगे क्योंकि चारो साइड से इसमें जो हमने विंडव प्लेस किया हुआ है जिसे कि चारो साइड से अच्छी का सिवा एंटिलेशन या पर मिल सके हैं अगर हम आगे बात करें सेकेंड फ्ल आगे जो तीन फूट वाला जो बैलकिनी है वो भी आपका यहां पर ओपन रहेगा तो यहां पर आप जो यह मम्टी है यहां पर एक छोटा सा च्छा दे सकते हैं या फिर इस पर जो च्छत बनाएंगे उसको आप डाइफूट आगे निकाल सकते हैं इस तरीके से आप कर सक हैं तो यह हो गया आपका सेकंड फ्लोर टैल्स प्लान तो उम्मेद करता हूं इस वीडियो से काफी लोगों की हेल्प हुई होगी इसलिए इस वीडियो को जबस ज्यादा शेयर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें